हेलो फ्रेंड्स, Aaj hum ne banaya hai sarson ka saag aur makki ki roti. आइए इस रेसिपी को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने ये सरसों को लिया है, इसे हम अच्छे से धो के काट लेंगे। अब इसमें हम डाल रहे हैं पालक। सरसों से हमने आधी ही पालक ली है। ये हमने चार spring onions लिया है। अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हमने ये bathua लिया है, इसे भी हम धो के काट लेंगे। तो आइए इसे बनाना हम शुरू कर लेते हैं। Welcome to kitchen lovers TV. Kitchen lovers TV channel में आप सबका हार्दिक स्वागत है। कुकर में हम एक बड़ा ग्लास पानी डाल रहे हैं। सरसों के पत्तों का जो स्वाद रहता है ना, वो थोड़ा पंजेंट होता है, तो इसमें हम दो चार और पत्तों को भी डालेंगे तो इसका स्वाद और भी निखर कर आएगा। तो इसमें हमने bathua और पालक इनको अच्छी तरह से धो के काट के और इसमें हम डाल रहे हैं। spring onions के लीव्स को हमने काट दिया है, अब इसके बल्ब्स को भी हम काटेंगे। spring onions डालने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। छः हरी मिर्ची है, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, सात आठ लहसुन की कलियां हैं। आप अपने स्वाद अनुसार इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हो। आधा चम्मच नमक हम इसमें डाल रहे हैं और ये कुकर को हम बंद कर देंगे। गैस को हम स्टार्ट कर देते हैं और इसे हम तीन विसल तक लगाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ अब बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए। बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियोस की सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। गैस को हमने बंद कर दिया है और इसे हम ठंडा करने को रखेंगे। तब तक हम प्याज और लहसुन को बारीक बारीक काटेंगे। कुकर हमारा ठंडा हो गया है। आइए इस कुकर को हम खोल देते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा साग एकदम अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। फ्रेंड्स, इसे मैं इस ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ। अगर आप चाहो तो मथनी से भी इसे घोट सकते हो, या तो फिर आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर है तो आप उससे भी आप इसे ब्लेंड कर सकते हो। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है, इस पानी को हम रख देंगे। इस जार को बंद करके हम इसे पीस लेते हैं। तो ये देखिए, ये मिक्सर में हमने पीस लिया है। ये एकदम फाइन पेस्ट नहीं किया, थोड़ा सा दरदरा है। गैस पर हमने कुकर को चढ़ा दिया है। अब ये सारा मिक्सचर हम इसमें डाल रहे हैं और ये जो पानी हमने बचा के रखा था वो पानी हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए, पानी भी काम में आ गया है। साग को हम थोड़ी देर इसी तरह से चलाते रहेंगे जब तक इसमें एक दो उबाल आना शुरू न हो जाए। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबलस्पून हमने मकाई का आटा लिया है।
तो ये दो टेबलस्पून हमने मकाई का आटा इसमें डाल दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास मकई का आटा ना हो तो आप इसमें बेसन भी डाल सकते हो। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, वरना मकई का आटा है वो गुठलियों के जैसा बन जाएगा और आपका पूरा साग बेकार जाएगा। तो ये देखिए, ये हमारा साग बनकर तैयार हो गया है। गैस को हमने बंद कर दिया है। गैस पे हमने कढ़ाई रखा है और इसमें हमने एक कड़छी तेल डाला है। ये लगभग चार टेबलस्पून के बराबर है। टमाटर को हम बारीक बारीक काट लेंगे। तेल गरम हो गया, इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच हींग और इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं लहसुन और प्याज। प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्रेंड्स, सरसों सिर्फ सर्दियों में ही आता है, तो सर्दियों का आप मज़ा लीजिए और एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया, इसमें हमने टमाटर को भी डाल दिया है। फ्रेंड्स, इसमें हमें कोई मसाले नहीं डालना है, ना हल्दी, ना धनिया, ना लाल मिर्च। तो बस इसमें हमने आधा चम्मच नमक डाल रहे हैं। साग में हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया था। प्याज और टमाटर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम धीमी आंच पे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो ये हमारा तीन मिनट हो गया है। आइए इस ढक्कन को हम खोल के देख लेते हैं। ये प्याज और टमाटर अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं साग। तो ये साग को हम इसमें डाल देते हैं। ये इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। फ्रेंड्स, जब भी आप इस साग को खाएं तो आप इसे गर्म करके ही आप इसे सर्व करें। अगर ये ठंडा हो जाता है तो थोड़ा सा गाढ़ा और ज़्यादा हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप इस वक्त चाहो तो इसमें आप बटर भी डाल सकते हो, तो इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसे हम तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे इसे ढक के रखेंगे। तो ये तीन मिनट हो गया है। साग को जब भी पकाए ढक के पकाए, नहीं तो इसके छींटे बहुत ज़्यादा उड़ते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा Sarson ka saag बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी सी महक आ रही है। अब इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इसमें लाल मिर्ची और लहसुन का तड़का इसमें आप डाल सकते हैं। मैं इसमें सिर्फ बटर डाल रही हूँ और ये मेरा Sarson ka saag बनकर तैयार हो गया है। आइए मकई के आटे से बनी रोटी की रेसिपी को हम देख लेते हैं। मकई के आटे से रोटी बनाने के लिए हमने ये एक कप मकई का आटा भर रहे हैं।
तो ये एक कप आटा हमने इसमें डाल दिया है और ये दूसरा कप आटे का भी हमने इसमें डाल रहे हैं। फ्रेंड्स, आप कोई भी घर की कटोरी से भी इसे नाप सकते हो। जितना आपको आटा लेना है उतना ही आपको पानी लेना है। तो इसमें हमने दो कप आटा लिया था, तो इसमें हम दो कप पानी ही डाल रहे हैं और इस पानी को हम अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तो गैस को हमने स्टार्ट कर दिया है। जब तक पानी गर्म होता है, आइए इसमें हम आधा टीस्पून नमक डाल रहे हैं और एक कड़छी हमने ऑयल लिया है। ये दो अढ़ाई टेबलस्पून के बराबर है। पानी गर्म हो गया है, गैस को हमने बंद कर दिया है। गर्म पानी डालने से आटा फूल भी जाता है और रोटी एकदम सॉफ्ट बनती है। तो आप देख सकते हैं जितना चाय के लिए हम पानी उबालते हैं उतना उबलता हुआ पानी हम इसमें डाल रहे हैं। हाथ से न घुमाएं, नहीं तो हाथ आपका जल सकता है। तो इसे हम धीरे धीरे करके पानी डालेंगे। एक साथ पानी आप ना डालें, क्योंकि अगर आप एक साथ पानी डालोगे तो आटा नरम भी हो सकता है। तो ये सारा पानी हमने इसमें डाल दिया है। चम्मच को हमने निकाल दिया है। अब इसे हम हाथ से गूंद रहे हैं। तो आप इसे फटाफट गूंदते जाइए और इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए ढक के रखेंगे ताकि यह आटा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो आइए इस आटे को हम खोल के देखते हैं। तो आप देख सकते हैं पानी पूरी तरह से सूख गया है। इसे हम फिर से मलेंगे और इसे हमें अच्छी तरह से मलना है ताकि ये एक सॉफ्ट डो हो जाए। अगर ये आटा थोड़ा हार्ड होगा तो रोटियां टूटती जाएंगी और इसमें बहुत सारे क्रैक्स आएंगे। तो इसे हमें अच्छी तरह से मलना है और ये सॉफ्ट डो की तरह इसे बनाना है। इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है और इसमें हमने अब थोड़ा सा ऑयल डाल के और इसे हम एकदम चिकना बना देंगे। तो ये देखिए पहले का आटा और अब का आटा। ये हमने प्लास्टिक की एक बैग ली है जिसको हमने साइड से काट दिया है और ये पूरी शीट बन गई है। फ्रेंड्स, इस होल में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस पर हमने अच्छी तरह से ऑयल लगा दिया है। अब ये एक लोई ले रहे हैं, तो इसे हम अच्छी तरह से एक पेड़ा बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं इस पेड़े में कोई क्रैक्स नहीं है। अगर इसमें क्रैक्स रहेंगे तो रोटी बराबर से नहीं बनेगी। आइए इस शीट को अब हम फोल्ड कर लेते हैं। तो बस इस तरह से, और ये हम बेलते हैं। तो ये हम नीचे की तरफ से बेल रहे हैं। नीचे की तरफ से बेलने से ये बहुत ही आसान हो जाता है बेलने के लिए और ये फटाफट से बेल लेते हैं। तो ये देखिए इसको हमने बेल दिया है। आइए शीट को हम खोल देते हैं।
तो ये देखिए, आप रोटी को राइट हैंड में रखिए और लेफ़्ट हैंड से शीट को खोलिए। ये रोटी को हम तवे पे डाल देते हैं और रोटी को हमें एक मिनट तक नहीं पलटना है, जब तक ये अच्छी तरह से नीचे से सिक न जाए। तो आप देख सकते हैं ये रोटी नीचे से सिक गई है। अब इसे हम पलट रहे हैं। गैस को हम हाई फ्लेम से थोड़ा कम रखा है। जब तक ये रोटी सिक रही है, आइए हम दूसरा तरीका भी आपको दिखा देते हैं। तो इसमें आपको बेलने की भी ज़रूरत नहीं है और ये बहुत ही आसान होता है। तो बस इस तरह से अगर आप थपथपाएंगे और ये आप हाथों से गोल करेंगे ना, तो ये हमारी बेलन से भी बहुत अच्छी और एकदम राउंड रोटी बनती है। तो ये देखिए कितना आसान है इसे बनाना। इस रोटी को हमने दूसरी तरफ से भी पलट दिया है। तो ये दोनों तरफ से रोटी पक गई है। इसमें हमने एक टीस्पून ऑयल डाला है और ये दूसरी तरफ से भी हम इसमें ऑयल डाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इसमें बटर डाल के भी आप इसे बना सकते हो। तो ये दोनों तरफ से हमारी रोटी पक गई है। तो ये देखिए हमारी रोटी बनकर तैयार हो गई है। तो ये दूसरी रोटी हम इसमें डाल देंगे। तो आइए इस प्लास्टिक शीट को हम खोल देते हैं। तो हमें फिर उसी तरह से राइट हैंड में लेना है और लेफ़्ट हैंड से शीट को छुड़ाना है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी हमारी रोटी बनी है। तो ये देखिए बेलने से भी ज़्यादा हाथ से हमारी रोटी एकदम गोल बनी है। और इसे हमें एक मिनट के बाद इसे पलटा है। कपड़े से भी आप इसको सेकेंगे तो ये रोटी बहुत ही अच्छी बनती है, एकदम सॉफ्ट रोटी बनती है। आटा अगर कड़क गूंदा हुआ रहता है तो देखिए क्या होता है। तो ये लोई को हमने रख दिया है और इस शीट को हमने कवर किया है और इसे हम हाथ से दबाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सिर्फ फट रहा है, रोटी नहीं बन रही है। तो इस पर आप थोड़ा सा पानी डाल के और इसे आप सॉफ्ट डो बना दीजिए। तो ये दूसरी रोटी भी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो बस इसी तरह से हमने सारी रोटियों को बना दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तब तक के लिए बाय।